BPL T twenty dream eleven team, BPL T twenty dream eleven match prediction, C O V versus F B A dream eleven team. तो दोस्तों बांग्लादेश टी ट्वेंटी टूर्नामेंट का एक और मुकाबला C O V versus F B A के बीच में एक बार फिर से शेरे बांग्ला नेशनल स्टेडियम ढाका के विकेट पर खेला जाएगा। और यहाँ के अगर मैचेस के बारे में बात करें तो दोस्तों मॉर्निंग में जो मैचेस होते हैं वो दोस्तों पूरी तरह से लो स्कोरिंग गेम हुए हैं, लेकिन दोस्तों इवनिंग के टाइम जो मैचेस हुए हैं, जैसा कि ये मैच इवनिंग में खेला जाएगा तो इवनिंग में आप देखोगे यहाँ पर एक सौ तिरासी बने थे और सामने वाली टीम ने दोस्तों ये टारगेट भी चेस करते हुए पाँच विकेट से विन किया था। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक सौ इकसठ बने थे, सामने वाली टीम है दोस्तों वो एक सौ इकतीस पर ऑल आउट हो गई थी। और जो लास्ट मुकाबला इवनिंग में खेला गया था उसमें दोस्तों पहले बैट करने वाली टीम ने एक सौ नब्बे रन बनाए थे, सामने वाली टीम दोस्तों यहाँ पे पच्चीस रन से हारी थी। यानी दोस्तों इवनिंग के मैचेस के अंदर बल्लेबाज भी ठीक ठाक रन बना रहे हैं और गेंदबाजों को भी अच्छा खासा सपोर्ट देखने को मिल रहा है। यानी दोस्तों कुल मिलाकर आप यहाँ पर एक जो बैलेंस्ड विकेट है वो मानकर चल सकते हैं। बाकी पिच को लेकर जो भी अपडेट होगी दोस्तों वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा हमारे टेलीग्राम चैनल में। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए दोस्तों दो लिंक है वो आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सीओवी से। आप भी दोस्तों वीडियो को लाइक से स्टार्ट करना और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो सीओवी की टीम ने दोस्तों अपना पहला मुकाबला है वो दो विकेट से विन किया था। टीम की ओर से डेलफोर्ट ओपन करने आए थे, लास्ट मैच में सोलह रन बनाए। पिछले सीजन में दोस्तों इनका बीस का बैटिंग एवरेज था, प्लस में जरूरत पड़ने पर पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर रहे थे। इनके बाद फाफ डुप्लेसिस हैं, लास्ट मैच में दो रन बना पाए, लेकिन रिसेंटली दोस्तों अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं तो बिल्कुल एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। मोमिनुल हक है, पंद्रह रन बैट के साथ बनाए, प्लस में left arm orthodox part time गेंदबाज हैं, दो ओवर डाले, चौदह रन खर्च किए और एक विकेट इन्होंने बॉलिंग में निकाला। पिछले सीजन इनका सत्ताईस का बैटिंग एवरेज रहा था। इमरुल कायज है, लास्ट मैच में दस रन बनाए थे, लेकिन दोस्तों रिसेंटली जो फॉर्म है इमरुल कायज की वो काफ़ी अच्छी चल रही है, ओवरऑल भी इकतीस का बैटिंग एवरेज है, तो एक बिल्कुल अच्छी पिक रहने वाली है। नाहिदुल इस्लाम है, बैटिंग में दोस्तों इन्होंने सोलह रन बनाए, नंबर पाँच पर खेले। बैटिंग के अलावा राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाज हैं, चार ओवर डाले, बीस रन खर्च किए और दोस्तों लास्ट मैच में इन्होंने दो विकेट निकाले। अरीफुल हक है, चार रन बैट के साथ, प्लस में एक ओवर बॉलिंग की, ग्यारह रन खर्च किए, कोई विकेट इनको नहीं मिला। करीम जन्नत ने दोस्तों नंबर सात पर आकर बल्लेबाजी की अठारह रन बनाए, बॉलिंग में पार्ट टाइमर गेंदबाज हैं, एक ओवर डाला था, सात रन खर्च किए और दोस्तों इन्होंने एक विकेट निकाला। माहिदुल इस्लाम है, नंबर आठ पर आए थे, नौ रन बनाए। इनके बाद दोस्तों सोहिदुल इस्लाम है, लास्ट मैच के अंदर तीन पॉइंट एक ओवर बॉलिंग की, पंद्रह रन खर्च किए और दोस्तों दो विकेट इन्होंने निकाल के दिए। तनवीर इस्लाम है, चार ओवर कंप्लीट डाले, दस रन खर्च किए और दोस्तों इन्होंने एक विकेट निकाला। मुस्तफिजुर रहमान चार ओवर में पंद्रह रन खर्च किए और दोस्तों इन्होंने भी दो विकेट टीम को निकाल के दिए।
बेंच के प्ले को लेकर जो भी अपडेटेड वगैरह होगी दोस्तों, जो भी चेंजेस होंगे वो मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा हमारे टेलीग्राम चैनल में, और टेलीग्राम के लिए दोस्तों लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अभी हम बात करते हैं एफबीए के बारे में। एफबीए ने दोस्तों पहला मुकाबला चार विकेट से विन किया और लास्ट मुकाबला दोस्तों ये चार विकेट से हार कराए हैं। नाजमुल हुसैन सेंटो दोनों मैच में बिल्कुल फ्लॉप रहे हैं। इनके बाद दोस्तों सियाकत अली पहले मैच में उनचालीस, लास्ट मैच में पंद्रह बनाए। साकिब की बैटिंग देखोगे पहले मैच में तेरह, दूसरे मैच में तेईस बनाए। प्लस में दोस्तों बॉलिंग भी चार और कंप्लीट डाल रहे हैं और दो मैच में अब तक दोस्तों दो विकेट ये निकाल चुके हैं। टोविड हरिडोए हैं, पहले मैच में सोलह, लास्ट मैच में जीरो रन पर आउट हुए। क्रिस गेल दोस्तों नंबर पाँच पर खेलने आए थे और काफ़ी अटैकिंग अंदाज में बल्लेबाजी की, छत्तीस रन उन्होंने बनाए। नूरुल हसन है नंबर छः पर खेले, एक रन पर आउट हुए। डीजे ब्रेवो है बैटिंग में बारह और दोस्तों तैंतीस रन बनाए। बॉलिंग में भी दोस्तों दो मैचेस के अंदर अब तक दो विकेट निकाल चुके हैं। इनके बाद यहाँ से जियाउर रहमान है उन्नीस नाबाद और लास्ट मैच में एक बनाया। बॉलिंग में सिर्फ पार्ट टाइमर गेंदबाज है, ऐसे ही कभी कभार बॉलिंग करते हैं। इनके बाद दोस्तों यहाँ से अलजारी जोसेफ तीन से चार ओवर कंप्लीट डाल रहे हैं और दोस्तों काफ़ी अच्छी लय में नजर आ रहे हैं। दो मैचेस के अंदर अब तक पाँच विकेट ये निकाल चुके हैं। ताइजुल इस्लाम है लेग लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज हैं, चार ओवर उनतीस रन। लास्ट मैच में ताइजुल को विकेट नहीं मिला। साकिबुल इस्लाम है लास्ट मैच में तीन ओवर में बीस रन खर्च किए और दोस्तों दो विकेट निकाले। बेंच के प्लेयर को लेकर जो भी अपडेट होगी दोस्तों वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा हमारे टेलीग्राम में, तो टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो लिंक दोस्तों आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों अभी हम बात करते हैं डेमो टीम के बारे में। नूरुल हसन और दोस्तों यहाँ से एम इस्लाम अंकोन, दोनों के दोनों दोस्तों एक जैसे ही प्लेयर हैं। दोनों का बैटिंग ऑर्डर भी दोस्तों लेट है और दोनों का दोस्तों जो, अ, प्रदर्शन है वो भी दोस्तों कुछ खास नहीं है। तो इन दोनों में से किसी को भी आप दोस्तों ट्राई करके चल सकते हैं। इनके बाद दोस्तों यहाँ से बैटिंग में फाफ डु प्लेसिस बिल्कुल एक ज़बरदस्त पिक है। इनके अलावा दोस्तों क्रिस गेल हैं, इंपॉर्टेंट पिक है, लेकिन गैल को दोस्तों आप ग्रैंड लीग में ड्रॉप करने का रिस्क उठा सकते हैं क्योंकि आपको पता है दोस्तों ये, अ, थोड़े से एग्रेसिव टाइप के बल्लेबाज हैं और विकेट है दोस्तों थोड़ा सा स्लो रहता है। मोमिनुल हक है बैटिंग प्लस में दोस्तों दो ओवर बॉलिंग भी की थी, इसलिए मैं इनको ट्राई कर रहा हूँ। अगर आप चाहे तो मोमिनुल हक को अपनी टीम से ड्रॉप करके डेलपोर्ट के साथ भी जा सकते हैं क्योंकि डेलपोर्ट भी दोस्तों एक अच्छे और अटैकिंग बल्लेबाज हैं। और दोस्तों आपको बता देता हूँ इमरुल कायज को अपनी ग्रैंड लीग से बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना क्योंकि इमरुल कायज है दोस्तों काफ़ी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं फिलहाल और लास्ट मैच के अंदर दोस्तों अटैकिंग बल्लेबाजी के चक्कर में आउट हो गए थे, दो तीन बाउंड्रीज भी इन्होंने लगाई थी। तो दोस्तों जरूर से ट्राई करके चलना। टी हरिडोए है दोस्तों कोई हाई रिस्क की टीम में आप ट्राई कर सकते हैं, ये भी एक अच्छा बल्लेबाज है। ऑलराउंडर सेक्शन में जाएंगे तो साकिब है, एक बड़ा नाम रहेगा। डी ब्रेव बिल्कुल एक ज़बरदस्त पिक रहेगी। करीम जन्नत और दोस्तों यहाँ से मैंने एन इस्लाम को अपनी टीम में ट्राई किया है। इनके अलावा दोस्तों जियोर रहमान से टीम ज़्यादा बॉलिंग नहीं करवा रही है। एस अली है दोस्तों, प्लेयर अच्छे हैं, टॉप ऑर्डर में खेलते हैं, पहले मैच में अच्छा भी खेले थे तो ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। ये हक को दोस्तों ज़्यादा परफॉर्म करने का मौका नहीं मिल रहा। बॉलिंग डिपार्टमेंट में जाएंगे तो मुस्तफिजुर रहमान है, ताइजुल इस्लाम दोस्तों ग्रैंड लीग की बिल्कुल एक डिफेंसिव पिक है, जरूर से ट्राई करके चलना, अच्छे विकेट टेकर गेंदबाज हैं। अलजारी जोसेफ है, काफ़ी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। इनके बाद साइदुल इस्लाम है दोस्तों, लास्ट मैच में अच्छी बॉलिंग करके आए। इनके बाद टी इस्लाम है दोस्तों, ग्रैंड लीग में रिस्की तौर पर आप ट्राई कर सकते हैं। और सेम कंडीशन दोस्तों एस इस्लाम के साथ हैं, जिनको आप ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। हो सकता है दोस्तों एफ बी अगर पहले बॉलिंग करेगी तो मैं इनको अपने स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकता हूँ। तो अभी के लिए दोस्तों स्क्रीन पे ये जो आप टीम देख रहे हैं ये हमारी दोस्तों एक सिर्फ डेमो टीम रहेगी। जो फाइनल टीम होगी वो पूरी तरह से रहेगी टॉस पे डिपेंड, और टॉस के बाद जो भी चेंजेस होंगे वो दोस्तों मैं आपको हमारा जो नए टेलीग्राम चैनल है उसमें प्रोवाइड करूँगा, क्योंकि हमारा पहला टेलीग्राम चैनल था दोस्तों ओरिजिनल, वो दोस्तों कॉपीराइट इश्यू की वजह से बैन कर दिया गया है। तो अब सारी जो टीम्स होगी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम्स, वो पूरी अपडेट आपको इसी टेलीग्राम में मिलेगी। तो टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है दोस्तों तो टेलीग्राम के दो लिंक है वो मैंने वीडियो के नीचे मेंशन कर दिए हैं। अभी बात कैप्टन वाइस कैप्टन की कर लेते हैं। उससे पहले अगर वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है दोस्तों तो भाई की मेहनत के लिए और भाई को सपोर्ट करने के लिए एक लाइक ज़रूर कर देना, और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों कैप्टन में तो साकिब भी डेफिनेटली हर किसी के कैप्टन रहेंगे। वाइस कैप्टन के बारे में बात करें तो वाइस कैप्टन में दोस्तों आप यहाँ से बैटिंग में देखा जाए तो फाफ डुप्लेसिस को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं, और दोस्तों इनके अलावा डीजे ब्रेव का ऑप्शन भी अच्छा रहेगा अगर एफबीए पहले बॉलिंग करे। और इनके अलावा दोस्तों अगर सीओवी पहले बॉलिंग करे तो मुस्तफिजुर रहमान भी कैप्टन वाइस कैप्टन की एक बेहतरीन पिक रहेगी। अगर मैं ग्रैंड लीग के बारे में बात करूं तो ग्रैंड लीग में दोस्तों आप यहां से क्रिस गेल के साथ जा सकते हैं। नाहिदुल इस्लाम भी दोस्तों बॉलिंग अच्छी कर रहे हैं, बैटिंग में भी नंबर चार या पाँच पर खेलेंगे। करीम जन्नत भी ग्रैंड लीग में कैप्टन बना सकते हैं, और अलजारी जोसेफ भी दोस्तों ग्रैंड लीग में आपके लिए कैप्टन का एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। बाकी मेरी फाइनल अपडेटेड टीम और कैप्टन वाइस कैप्टन की इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी, तो ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। उम्मीद करता हूँ वीडियो दोस्तों आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। Thank you friends, all the best.